हेलो फ्रेंड्स, होप करती हूँ आप सब ठीक होंगे। Welcome back to magical hand. आज का वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगने वाला है क्योंकि इसमें हमने बिल्कुल कुछ खर्च नहीं किया है। हमारे पास गेहूँ चावल की बोरी ऐसी होती ही रहती हैं और हम महिलाएं उसे फेंकती नहीं हैं क्योंकि उसका कुछ ना कुछ तो जुगाड़ करके यूज़ कर ही लेते हैं। तो ऐसी ही जो बोरी है उसका आज हम यूज़ करेंगे और दो डीआईवाई हम बनाएंगे फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मैंने ले ली है बोरी जिसमें से मैंने अच्छे से कट कर लिया है और मैं आपको बता रही हूँ कि ये वाइट कितना है तो हमें इसके यहाँ पे कपड़ा लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हम सिर्फ ऊपर की ओर कपड़ा लगाएंगे। और हाँ, इसमें आप है ना कोई भी कपड़ा ले सकते हैं, पुराना नया जो भी आपके पास अवेलेबल है वो ले सकते हैं, कोई भी कपड़ा चलेगा। तो यहाँ पे जो स्टिच होल लगे हुए थे उसे मैंने अच्छे से कट कर लिया और इसमें ओल्ड कुर्ती का कपड़ा लगा दिया और ट्वेंटी बाय ट्वेंटी इंच का ये सर्कल है। इसमें आपको क्या करना है, ये जो सर्कल है, सॉरी सर्कल नहीं, रेक्टेंगल पीस, और इसे ऐसे फोल्ड कर लेना है। और फिर आपको क्या करना है, ऊपर से आपको फाइव इंचज़ पे मार्किंग करनी है। यहाँ पे देखिए इस तरीके से फाइव इंचज़ पे मार्किंग कर लीजिए। और ये देखिए यहाँ पे हम सिक्स इंचज़ पे मार्किंग करेंगे। जहाँ पे हमने फाइव इंचज़ पे मार्किंग की थी वहाँ से हम एक लाइन खींचेंगे और यहाँ पे हमें करनी है फिफ्टीन इंचज़ मार्किंग, क्योंकि हमें यहाँ पे ऊपर जो हमने फाइव इंचज़ मार्किंग की थी उसे हमें थ्री फोल्ड करके मतलब प्लस करके फिफ्टीन इंचज़ लेना है। उसके बाद हम कट लगा लिया। कट लगाने के बाद ऊपर की ओर हमें वन इंचज़ पे कट लगाना है। देखिए ये जो मेथड है उसमें से आप बहुत सारे बड़े-बड़े ऑर्गेनाइज़र बना सकते हैं। तो यहाँ पे हम सिंपल सा एक ऑर्गेनाइज़र बना रहे हैं जिसमें बेबी के छोटे-छोटे जो कपड़े होते हैं वो रख सकते हैं, ज्वेलरी वगैरह भी रख सकते हैं। आप इसे अलग-अलग तरीके से यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे हमने जिप को अटैच किया, फिर किया टॉप स्टिच। उसके बाद आप इसमें रनर लगा लीजिए और ये सबसे इजी मेथड है। और ऊपर से जो हमने कट की थी वो स्ट्रिप हम यहाँ पे अटैच करेंगे, टॉप स्टिच करेंगे। और नेक्स्ट वीडियो आपको किस चीज़ पे चाहिए मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना और आपको कैसा लगा वो भी मुझे कमेंट करके बताइएगा। अब यहाँ से ये जो पार्ट है उसे ऐसे फोल्ड करें, ऊपर से फोल्ड करना है लेकिन सबसे पहले आप यहाँ पे स्टिच करें। सेम तरीके से आप सामने की साइड भी स्टिच कर लीजिएगा। तो ये देखिए हमने दोनों साइड स्टिच किया। अब इसे ऐसे घुमाएंगे, यहाँ पे स्टिच करेंगे। तो आप समझ सकते हो कि ये 15 इंचेस हमने लिया था उसकी वजह क्या है। अब हम ऊपर से ऐसे फोल्ड करेंगे और पूरे राउंड में स्टिच करेंगे।
तो यहाँ पे हमने ये बाहर की ओर क्रॉस में कट की हुई पाइपिंग अटैच करनी है, इसीलिए हमने सीधी साइड से स्टिच किया है, नहीं तो आप उल्टी साइड से कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे क्रॉस में कट की हुई कुर्ती की ही पाइपिंग लेंगे, जिसे ऐसे फोल्ड करते हुए यहाँ से स्टार्ट करना है, ऐसे स्टिच करना, यहाँ से ऐसे फोल्ड करते हुए आपको लास्ट तक जाना है। देखिए, और अब हम इसे फोल्ड करेंगे ऊपर की ओर, जिसकी वजह से ये पूरा ऑर्गेनाइज़र हमारा मार्केट जैसा दिखेगा। अब हमने यहाँ पे टॉप स्टिच कर लिया है। उसके बाद देखिए ये प्यारा सा हमारा ऑर्गेनाइज़र बनकर रेडी हो चुका है। अब हमने जो साइड में से कट लगाया था और जो कपड़ा बचा था उसे हमें क्यों फेंकना भला, उसका भी हम रीयूज़ करेंगे। तो सेकंड आइडिया वही है कि साइड में से जो कपड़े आ, मतलब बचा हुआ पार्ट है उसे क्या करनी है। और ये देखिए ये राइस बैग इतने सख्त है कि बहुत ही हमारा अच्छा ऑर्गेनाइज़र बनता है। अब ये जो साइड के थे उसमें मैंने फोर पार्ट में डिवाइड किया है। और अगर आप नाप से कोई कपड़े से इस तरीके से पाउच बनाना चाहते हैं तो seven point five by five inches के ऐसे फोर पार्ट हमने ले लिए हैं। अब आप कोई भी बच्चे के खिलौने में आई है कोई भी ट्रांसपेरेंट सीट ले सकते हैं। ट्रांसपेरेंट सीट आप स्टेशनरी की दुकान से भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा फाइव इंचज़ था उससे हमें वन इंचज़ कम कट करनी है ट्रांसपेरेंट सीट, और फोर इंचज़ की ली है और सेवन पॉइंट फाइव इंचज़ की जिप ली जिसे हमने अटैच किया, फिर टॉप स्टिच की। टॉप स्टिच करने के बाद ऐसे फोर पार्ट हमने रेडी किए और इसमें रनर डाल दिया। देखिए यहाँ पे हमने रनर डाल दिया, फिर हमें जो पार्ट लिए थे उसी के साथ हमें ऐसे जोड़ लेना है। तो यहाँ पे हमारे सारे पार्ट जुड़ चुके हैं। अब हम क्रॉस में कट की हुई पाइपिंग लेंगे, जिसे आप कहीं से भी अटैच करना स्टार्ट करें और पूरे राउंड में आपको अटैच कर लेना है। और अगर अलग मेथड से करना है तो ऊपर लगाइए और फिर थ्री साइड में आपको अलग से अटैच करना है। तो ये सारे ऑर्गेनाइज़र बनकर रेडी हैं। और देखिए इसमें हमने सारी ज्वेलरी रख सकते हैं, दवाइयाँ रख सकते हैं, और ये जो ऑर्गेनाइज़र हमने बनाया है दोनों को यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे इस तरीके से आप बहुत सारा सामान रख दीजिए ऐसे। और ये जो हमारे पाउच है उसे भी आप अच्छे से इस ऑर्गेनाइज़र में रख सकते हैं। और कहीं पे ट्रैवलिंग में जाना है या फिर आपको कहीं घर पे संभाल के रखना है तो ये ऑर्गेनाइज़र बहुत ही यूज़फुल है। होप करती हूँ आपको आज का ऑर्गेनाइज़र, आज का आइडिया राइस बैग से बना हुआ आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। कैसा लगा है मुझे ज़रूर से बताइएगा और लाइक करना भूल गए हो तो कर देना, चैनल पे नए हो तो SCBRIBE कर दीजिएगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत।